नमस्कार मैं हो यासमीड सुशान सिंग राजपूत अब हमारे बीच नहीं है उन्होंने किन कारणों के चलते इतना बड़ा कदम उठाया ये अभी तक पता नहीं चल पाया है इस बात में अभी तक सस्पेंस बनाऊ है वालिवूर्ड फिल्म इंडस्ट्री के कई स्टार्स अपने अपने हिसाब से सुशान सिंग राजपूत की मौत के कारणों का अंदाजा लगा रहे लेकिन कोई भी अपनी थोरी को ठोस आधार नहीं दे पार है वही सोनुसूद ने एक लीडिंग न्यूस चैनल से इस बारे में बात की है और उन लोगों पर निशाना साधा है जो सुशान सिंग राजपूत की मौत का फायदा उठाने की कोशिश कर रहे है सोनुसूद ने कहा है कि बहुत सारे लोग सुशान सिंग राजपूत की मौत का फायदा उठाने की कोशिश कर रहे है जो बहुत ही दुखत है आप सुशान सिंग राजपूत के परिवार के बारे में सोचिए उन पर इस समय क्या गुजर रही होगी जो लोग सुशान्त से कभी मिले नहीं थे, वो डिबेट करने बैच रहे हैं, ये दुर्भागे पूर्ण है सुलोसूत की बातों से तो ऐसा ही लग रहा है कि उन्होंने कहीं न कहीं कंगना रनौत पर ही निशाना सादा है दरसल सुशान्त की मौत की बात सही कंगना इस मामले पर खुल कर बात कर रही है, जो कि कई लोगों को पसंद नहीं आ रहा है कई लोगों का मानना है कि कंगना सुशान्त के नाम पर राजनिती कर रही है, वहीं कई लोग कंगना का सपोर्ट भी कर रहे है बता दे कि कुछ दिनों पहले कंग्ना रनौत में एक इंटर्वियो के दौरान बताया था कि वो सुशान सिंग राजपूत से कभी मिली नहीं थी लेकिन उन्हें पता है कि सुशान किन चीजों से गुज़र रहे होंगे कंगना रनौत के अनुसार सुषान सिंग राजपूत और मैं कभी नहीं मिले लेकिन हम काफी क्लोस थे और वो अंकिता से सुषान का हालचाल लेती रहती थी लेकिन अब सोनुसूद ने कंगना का नाम लिए बिना ही उन पर निशाना साथ पे वे कह दिया है कि जो लोग सुषान से कभी मिले ही नहीं थे वो डिबेट करने बैठ रहे है सोनुका मानना है कि जो लोग सुषान पर इस तरह की बाते कर रहे हैं उन्हें चुप बैठ जाना चाहिए बतादे शले कि कुछ दिनों पहले सोनुसूद के फांस ने कंगना को काफी ट्रोल भी किया था उनका कहना था कि आउससाइडर्स पर बात करने वाली कंगना ने सोनुसूद को फिल मनी करनी का सिब बाहर कर दिया था खेर देखने वाली बात अब ये होगी कि सोनुसूद के स्टेट्मेंट पर कंगना कैसे रियाक्ट करती है कि सम्राओने जिए आपने स्टेटर कंगना के इब अएया है